नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारी एक और नई वीडियो में, जिसमें कि आज हम बात करने वाले हैं परसिमन फ्रूट प्लांट्स के बारे में। जैसे कि आपने हमारी पिछली वीडियो में भी देखा कि हमने आपको जो है तो परसिमन फ्रूट के बारे में बताया कि किस हिसाब से फार्मर ने जो है तो उसकी हार्वेस्टिंग करते हैं, कैसे उसको जो है तो फर्टिलाइजेशन करते हैं, कब उन्होंने लगाया था और धीरे धीरे किस हिसाब से उसको ग्रो किया था। तो आज हम आपको दिखाएंगे कि अगर आप हमारी नर्सरी से पौधा लेते हैं तो इस वक्त जो वो पौधा है वो किस टाइप का दिख रहा है। आप पीछे देख सकते हैं, ये मेरे सामने जो है तो परसिमन के प्लांट्स हैं, ये देखिए। और परसिमन में इस वक्त जो सबसे ज़्यादा जो चलने वाली वैरायटी है उसका नाम है फुयू, यानी कि सीडलेस वैरायटी, जिसका मैं आपको जो है तो मदर ब्लॉक भी दिखाऊंगा। क्योंकि होता क्या है, हम लोग जो है तो ट्राई करते हैं कि हम कस्टमर को एक प्रॉपर जो है तो चीज़ बता सकें, नॉलेज के साथ हम आपको बता सकें कि आप जो प्लांट ले रहे हैं वो कहाँ से आ रहा है, क्या हमारे पास अपने मदर स्टॉक है कि नहीं है। ये जो प्लांट आप देख रहे हैं कहीं ये पुरानी जो हाचिया वैरायटी है उसी का ही पत्ता तो नहीं है, है ना। तो आपको हम लोग जो है तो प्रॉपर क्लियर करेंगे, क्योंकि देखिए परसिमन जो है तो दो तरह का पहले जो है यहाँ पे चलता था, अभी फुयू वैरायटी नहीं आई है। इससे पहले जो चलने वाली जो वैरायटी थी वो थी हाचिया, यानी कि वो गला पकड़ती थी। वो जब फ्रूट कच्चा होता था तो उस टाइम पे क्या होता था कि अगर हम उसको कच्चे को खाते थे तो वो गला पकड़ती, जैसे मान लीजिए कच्चा जामुन अगर आपने खा लिया तो उस हिसाब से वो टेस्ट जो है तो देती थी। अब आप ये देख सकते हैं, ये हमारे पास जो है बिल्कुल जेन्युइन प्लांट्स है, है ना। इसकी मैं आपको जो है ना तो साथ के साथ आपको पूरी नर्सरी का एक विजिट भी दूंगा। ये देखिए, ये कुछ प्लांट्स ऐसे हैं जो कि हमारे सीडलिंग हैं। ये देखिए, इनके ऊपर ग्राफ्टिंग नहीं हुई है क्योंकि ये जो है तो लास्ट ईयर जो है तो अंडर साइज रह गए, जिसके कारण इनके ऊपर कलम नहीं चढ़ पाई है। और ये जो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारे पास प्रॉपर फैदर प्लांट भी हैं। ये देखिए, इसमें प्रॉपर फैदर बने हुए हैं। अगर मैं थिकनेस की बात करूं कि प्लांट थिक कितना है, ये देखिए मोटाई की अगर बात की जाए तो प्लांट काफ़ी अच्छे से बड़ा है और मोटाई बहुत अच्छी है प्लांट की। और कहीं कहीं पे तो आप देख सकते हैं कि प्लांट्स में ना फैदर भी बहुत अच्छे हैं। ये देखिए, ये ये देखिए, एक दो तीन चार पाँच, पाँच फैदर एक प्लांट में है। अभी मंथ जो है तो सितंबर चल रहा है। और आगे भी मैं आपको दिखाऊंगा। ये देखिए हमारे जो प्रॉपर जो सारे बेड हैं वो किस हिसाब के इस टाइम पे दिख रहे हैं। ये देखिए, कम से कम अगर मैं मान के चलूँ तो ये पाँच फीट तक के प्लांट जो है तो इस टाइम पे हमारे हो रखे हैं। और बीच बीच में आप देख सकते हैं कि हमने सीडलिंग जो प्लांट है, यानी कि जिस पे कलम नहीं चढ़ाई हुई है, वो भी बीच में है। क्योंकि होता क्या है, जब भी हम इसकी ग्राफ्टिंग करते हैं तो इसकी बेड के ऊपर ही जो है तो ग्राफ्टिंग की जाती है। ये देखिए, लास्ट ईयर की अगर मैं बात करूँ तो हमारे पास बहुत से लोगों की क्वेरी आती थी कि आपके खुद के मदर स्टॉक भी हैं, क्या आप खुद के या फिर आप कहीं से जो है तो स्टिक्स लेते हैं ग्राफ्टिंग के लिए। तो आज मैं उसी मेन चीज़ के ऊपर फोकस करके ये चीज़ बना रहा हूँ ताकि आपको पता चल सके कि आप जहाँ से प्लांट ले रहे हो वो बिल्कुल जेन्युइन है कि नहीं है। क्योंकि देखिए, प्लांट की अगर बात की जाए तो कॉस्टली प्लांट है है ना, और इसका जो फ्रूट है वो भी कॉस्टली बिक रहा है इस टाइम पे। कम से कम अगर मैं इसकी फ्रूट की बात करूँ जो सी ग्रेड का जो फ्रूट रहता है वो कम से कम भी सत्तर, साठ से सत्तर रुपये जाता है और ज़्यादा ज़्यादा की बात की जाए सौ, एक सौ बीस, एक सौ दस के अराउंड में सेल होता है। साइज़ के ऊपर देखिए ये सारी चीज़ें जो है तो डिपेंड करती हैं। और ये देखिए आप प्रॉपर बेड हमारे जो है तो इस टाइम पे बने हुए हैं। अब जैसे जैसे एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, हमारे दोस्तों अगर प्लांटेशन की बात की जाए, जो हमारे जो प्लांट्स हैं उनकी सेल चलती है, मान के चलिए आपके नवंबर मंथ में हम लोग जो है तो पौधा देना शुरू कर देते हैं परसिमन का। देखिए कॉस्टली प्लांट है, अगर अभी हम इसको निकाल करके दें तो प्लांट जो है तो मर सकता है, क्योंकि डॉर्मेंसी में जब ये प्लांट होता है तभी इसको जो है तो सेल किया जाता है। दूसरी चीज़, एक और चीज़ मैं आपको क्लियर करना चाहूँगा, जब भी ये पौधा आप प्लांटेशन करते हैं, मान लीजिए आपने दस प्लांट लगाए, तो एक चीज़ मैं आपको आज ही क्लियर कर देता हूँ कि ये एक ऐसा पौधा है जो कि बिल्कुल स्लो ग्रोथ करता है। मान के चलिए अगर आपने कोई और पौधा लगाया तो उसमें क्या होता है कि कहीं ना कहीं आप जो है तो दस में से सात से आठ प्लांट तो चल जाते हैं, लेकिन इसमें थोड़ा सा रिस्क रहता है क्योंकि कई बार ये प्लांट जो है तो छः महीने बाद जैसे नए पत्ते लेना भी शुरू करता है। तो इसलिए जब भी इसकी प्लांटेशन की जाती है तो हम आप कस्टमर को पहले ही ये चीज़ क्लियर कर देते हैं और साथ में वीडियोज़ में भी हम क्लियर करते हैं कि ये प्लांट जो है तो स्लो ग्रोइंग प्लांट है, इसमें जब भी प्लांटेशन करेंगे तो नई ग्रोथ आने में वक्त लग सकता है, और लेकिन अगर ये प्लांट चल गया तो पहले ही साल में आपको सैंपल के लिए फ्लावरिंग भी दे देगा। भारत के अलग अलग विभिन्न भागों में अभी बहुत सारे ऐसे लिस्ट होगी, जब हम अगर हम उसको निकालेंगे तो बहुत सारे फार्मर ऐसे होंगे जिन्होंने प्लांटेशन इसकी की हुई है। और कुछ फार्मर हमारे पास ऐसे भी थे जिन्होंने पहले दस प्लांट लगाए, फिर पचास लगाए, उसके बाद उन्होंने तीन सौ लगाया, चार सौ लगाया, ऐसे ऐसे करते हुए करते जा रहे हैं। दूसरी चीज़, अब मैं बात करूंगा इरिगेशन की। जैसे कि आपने पिछली वीडियोज़ में भी देखा होगा कि इस प्लांट को जब भी लगाया जाता है तो ध्यान दिया जाता है कि हमारी ज़मीन के नीचे जो है तो प्रॉपर मॉइस्चर हो। अब आप यहाँ पे देखिए, ये देखिए हमारी अगर ये नर्सरी है तो यहाँ पर भी इस वक्त जो है तो प्रॉपर मॉइस्चर हमारा, ये देखिए, ये देखिए, इससे हम मॉइस्चर का पता जो है तो लगा सकते हैं। तो एक चीज़ का ध्यान रखा जाता है कि जब भी इसकी प्लांटेशन की जाए तो पानी का विशेष ध्यान रखा जाए, क्योंकि जितना इसके अंदर जो है तो पानी रूट्स में होगा उतना ही सैप का फ्लो जो है तो चलेगा।
तो दोस्तों, आपको हमने जो है तो इरिगेशन के बारे में बताया, इस प्लांट को कब लगाया जाता है उसके बारे में बताया, आपने जो है तो पौधों की क्वालिटी देख ली। आप देख सकते हैं इस वक्त फिर से एक बार मैं छोटा सा एक वीडियो आपको फिर दिखाऊंगा जिसमें हम लोग जो है तो इन पूरे प्लांट्स को जो है तो एक दिखाएंगे आपको कि कितने प्लांट हमारे पास ऑलरेडी लगे हुए हैं। पीछे भी कुछ प्लांट्स हैं वो भी हम आपको अलग से दिखाएंगे। लेकिन ये देखिए आप, प्लांट में कोई भी फंगस नहीं है, कोई भी एक भी जो है तो उसके ऊपर जो है इंसेक्ट का वो नहीं है, क्योंकि पत्ते अगर किसी चीज़ ने खाए हों, कोई भी ऐसी चीज़ इस टाइम पे नहीं है। प्रॉपर प्लांट्स का जो कलर आप देख सकते हैं, ये देखिए हमारे जो पत्तों का कलर है वो बिल्कुल सही है। अब मैं आपको एक और चीज़ बताता हूँ कि जब भी जैसे सीज़न का टाइम आ जाता है, मान लीजिए आपका नवंबर मंथ में जब हम प्लांट्स देते हैं तो होता क्या है कि यहाँ पे टेम्परेचर इतना कम हो जाता है कि ये जो पत्ते हैं ना वो गिर जाते हैं। तो जब भी हम लोग जो है तो पौधा कहीं पे भेजते हैं तो ये जो पत्ते होते हैं ना ये इस हिसाब से निकले हुए होते हैं। ये देखो इस हिसाब से ये पत्ते प्लांट जो है बिल्कुल खाली होता है, सिर्फ इसकी बड्स रहती हैं। और इसको जो है हम लोग रूट्स के अंदर जो है कोकोपीट लगाने के बाद जो है तो बंडल बनाकर विभिन्न जगहों पर जो है तो ट्रांसपोर्टेशन के ज़रिए बाई एयर, ट्रेन, जो भी एक्स वाई जेड जो भी रहता है उसके थ्रू हम इसको भेजते हैं। तो दोस्तों आपको हम एक छोटा सा ओवरव्यू देते हैं और आपको दिखाते हैं कि किस हिसाब की हमारी एक जो आगे तक हमारे प्लांट्स कैसे दिख रहे हैं, इनकी क्वालिटी क्या है। ये देखिए हमारे पास जो तो आपको प्लांट जो है तो कम से कम भी पाँच छः फीट तक का भी मिलेगा। साथ में एक साल दो साल के प्लांट हमारे पास ऑलरेडी available हैं, क्योंकि पिछले साल हम हर साल ऐसा करते हैं कि कुछ ना कुछ प्लांट्स हम लोग जो है स्टॉक में रखते हैं ताकि फ्यूचर में कुछ फार्मर जो होते हैं वो फ़ायदे प्लांट्स भी जो है तो मांगते हैं। तो ये जो है तो ग्रेड्स में हम लोग इनको डिवाइड करेंगे। ये देखिए इस हिसाब की हमारी ये नर्सरी है। तो इस वीडियो को बनाने का जो मेन मोटिव है, आपको हम लोग क्लियर कर सकें कि हम जो प्लांट फार्मर को दे रहे हैं वो कैसा है और साथ में जेन्युइन है नहीं है, एक एक चीज़ के बारे में हम आपको क्लियर कर रहे हैं। दूसरी चीज़, अभी इसके बाद जो है तो मैं ट्राई करूँगा एक छोटी सी और वीडियो बनाऊँगा इसके बाद पार्ट में कि वहाँ पर हम लोग जो है तो आपको फ्रूट भी दिखाएंगे। तो दोस्तों अभी मैं आया हूँ अपने परसिमन के मदर ब्लॉक में, जहाँ पे हमारे पास इस टाइम पे फ्रूट भी लगा है और साथ में हम आपको जो है तो पूरा विजिट करवाएंगे हमारे पास कितने मदर ट्रीज़ इस टाइम पे जो है तो लगे हुए हैं। और साथ में आपको मैं फ्रूट के बारे में दिखाता हूँ। ये देखिए आपको मैं फ्रूट जो है ना तो काट के दिखाऊंगा कि हमारा ये जो फ्रूट है वो कैसा दिखता है। ये देखिए अभी फ्रूट जो है तो रेडी हो रहा है, ये इसका कलर है। ये देखो ये बिल्कुल फ्रेश अभी मैंने जो है उसको निकाला है। और इसके बीच में ना मैं आपको एक और चीज़ दिखाता हूँ कि बिल्कुल बीज नहीं होते हैं। ये देखो ये देखो, इसके अंदर ना कोई भी एक भी बीज नहीं है। देखो दोस्तों, इसके बीच में आप देख सकते हैं एक भी बीज जो है तो अभी तक हमें नहीं मिला। अभी तो मैंने इसको और भी काट देता हूँ। अभी देखो, अगर आपको मैं दिखा दूँ, ये देखो, ये देखिए इसके अंदर ना कोई भी आपको बीज नहीं मिलेगा, ठीक है। इसका नाम है फुयू, इसको हम सीडलेस के नाम से भी जानते हैं। ये देखो, इस वीडियो के माध्यम से ना हम लोग आपको क्लियर करना चाहते हैं। देखो तो दोस्तों, आप ये देख सकते हैं, ये है हमारा परसिमन फ्रूट यानी कि जापानी फल, और इसकी वैरायटी मैं आपको फिर से बता देता हूँ कि ये सीडलेस वैरायटी है, बिल्कुल जेन्युइन प्लांट है। और साथ में आपको जो तो हम एक बार जो है तो और दिखा देते हैं कि हमारे यहाँ पे देखिए फ्रूट किस हिसाब से लगा हुआ है। देखो ये देखिए, प्रॉपर फ्रूट हमारे पास जो है तो आया हुआ है, और अब जो है तो फ्रूट में कलर भी आना जो है तो शुरू हो गया है। और मिठास की अगर मैं बात करूँ, ये जो फ्रूट है ना, ये बहुत ज़्यादा मीठा, मतलब एप्पल से भी ज़्यादा मीठा फ्रूट है ये। अगर किसी को मंगाना होगा तो हम उसको होम डिलीवरी भी करवा सकते हैं। बाकी आप एक बार जो है तो प्लांट्स देख लीजिए।